Decent mathematics class fifth. Now we look exercise 7.1 question number 2. Question number 2. Change the following fraction into the lowest form. Change the following fraction into the lowest form. नीचे दिए गए फ्रैक्शन को उनके लोएस्ट फॉर्म में सबसे निम्नतम रूप में लिखिए, बदलिए। A thirty upon sixty nine, इसको बेटा हमें निम्नतम रूप में सबसे छोटे रूप में बदलना, आई मीन इनको काट कर सबसे छोटा इसका रूप देना है कि मतलब उसके बाद ये कटेंगे नहीं। तो थर्टी अपान सिक्सटी नाइन को काटिए आप। तो चलिए बेटा देखते हैं question number two, change the following fraction into the lowest form. A thirteen upon sixty nine, तो आप सोल्यूशन राइट करेंगे, thirteen upon sixty nine write करेंगे। अब इसको काटेंगे, देखिए बेटा ये जीरो है, ये नाइन है, तो नाइन है, nine is the odd number, तो हम इसे थ्री से काटेंगे। थ्री वन जा थ्री, थ्री जीरो जा जीरो, कट गया। आई मीन थर्टी में थ्री का मल्टीप्लाई कर, सॉरी टेन में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी आ जाएगा, टेन थ्री जा थर्टी। तो थ्री से लेकिन हम इसको काट रहे हैं बेटा, कितनी बार ले जा रहे हैं, वन बार, थ्री वन जा थ्री, कट गया, थ्री जीरो जा जीरो, आई मीन टेन आ गया। अब थ्री से इसको भी काटेंगे, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, कट गया बेटा। ये आपका आ गया टेन अपान ट्वेंटी थ्री, तो टेन अपान ट्वेंटी थ्री, तो ten is the even number and twenty three is the odd number बेटा, ये नहीं कटेंगे तो इस वजह से जीरो है और ये थ्री है, थ्री ऑड नंबर है तो कटेगा नहीं, इस वजह से ten upon twenty three is the lowest form. Okay, ten upon twenty three इसका लोएस्ट फॉर्म है। अब हम बी देखते हैं, seventy five upon eighty one, seventy five upon eighty one, ये फाइव है ये वन, दोनों प्राइम नंबर है बेटा, तो सबसे छोटे प्राइम नंबर से इसे हम काटेंगे। तो सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या है, थ्री, थ्री से काटिए, थ्री टू जा सिक्स, अब सेवन में से सिक्स माइनस हो गया तो वन बचा, और वन फाइव के आगे अगर राइट हो गया तो ये मतलब फिफ्टीन हो गया बेटा, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, आई मीन थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा fifteen, I mean twenty five में हम थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी फाइव होगा, क्योंकि ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव। एक बार फिर देख लीजिए, थ्री टू जा सिक्स और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, कट गया। अब थ्री से इसको भी काटेंगे, थ्री टू जा सिक्स, एट में से सिक्स माइनस होगा टू बचेगा। अगर टू सब समझिए इसके आगे वन के आगे समझिए टू राइट है, लेकिन सो नहीं होता बेटा, लेकिन हम मानते हैं कि वन के आगे टू राइट है। तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अगर ऐसे आपको ना पता चले बेटा तो seventy five upon eighty one को डिवाइड कर लीजिए, एट्टी वन सेवेंटी फाइव, तो कितनी बार ले जाएंगे, सॉरी सॉरी करें सेवेंटी फाइव को पहले थ्री से डिवाइड करिए। देखिए थ्री से डिवाइड, क्योंकि थ्री से ही काटे हैं दोनों संख्याओं को, तो थ्री से डिवाइड करिए, थ्री टू जा सिक्स। अब सेवन में से सिक्स माइनस करेंगे वन, तो थ्री सेवन कटेगा नहीं, फाइव उतार लिए, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से फिफ्टीन माइनस हुआ नथिंग, I mean कितना आया बेटा ट्वेंटी फाइव। तो टू सेवेंटी फाइव को काटेंगे थ्री से तो ट्वेंटी फाइव ही तो आएगा। अब एट्टी वन को भी थ्री से काटिए, थ्री टू जा सिक्स, एट में से सिक्स माइनस करेंगे टू, अब थ्री से टू कटेगा नहीं, वन उतार लेंगे, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी वन में से ट्वेंटी वन माइनस करेंगे नथिंग, ओके, तो कितना आया ट्वेंटी सेवन, ये यहाँ ट्वेंटी सेवन आया, यहाँ ट्वेंटी फाइव, तो यही चीज़ आया बेटा। Seventy five upon eighty one को अगर थ्री से काटेंगे तो twenty five upon twenty seven आएगा। अब twenty five upon twenty seven, five is the odd number and seven is the odd number, दोनों अलग अलग संख्या है बेटा, दोनों ऑड नंबर है बट अलग अलग है, इस वजह से ये संख्याएं कटेंगी नहीं, तो twenty five upon twenty seven is the lowest form. अब सी देखिए बेटा, फोर्टी अपान सिक्सटी फाइव, ये फाइव से कटेंगे क्योंकि फाइव से वही संख्याएं कटती हैं जिस संख्या के लास्ट में या तो फाइव लगा हो या तो जीरो, अगर जीरो लगा है या फाइव तो संख्या फाइव से कटेगी। तो फोर्टी अपान सिक्सटी फाइव, इसको फाइव से डिवाइड करिए तो फाइव एट जा फोर्टी, और इसको नीचे वाले को देखिए तो फोर्टी कट गया एट बार में, फाइव एट जा फोर्टी, सॉरी बेटा पहले देखिए फोर्टी अपान सिक्सटी फाइव, तो हम सोल्यूशन राइट करेंगे और फिर क्वेश्चन राइट करेंगे फोर्टी अपान सिक्सटी फाइव। अब इन दोनों संख्याओं को हम फाइव से डिवाइड करते हैं, तो पहले फाइव से इसको काटते हैं फोर्टी को, तो फाइव का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे फोर्टी आ जाएगा, एट टाइम्स पढ़ेंगे, तो यही एट हम राइट करेंगे, फाइव एट जा फोर्टी कट गया, अपान सिक्सटी फाइव है तो फाइव वन जा फाइव, और ये इधर वन सिक्स में से फाइव माइनस हो गया वन बचा, तो वन फाइव फिफ्टीन हो गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो एट अपान थर्टीन हो गया। तो eight upon thirteen, eight even number and thirteen odd number, तो एट दोनों किसी भी किसी एक संख्या से दोनों संख्याएं कटेंगी नहीं, तो this is your answer, eight upon thirteen is your, eight upon thirteen is the lowest form. Okay, तो देखिए बेटा अब हम देखते हैं question number three. Question number three, Circle each pair of like fraction given below. Circle each pair, प्रत्येक जोड़ी पर, प्रत्येक जोड़ी पर सर्कल करिएगा ऐसे फ्रैक्शन जो लाइक फ्रैक्शन है। तो लाइक फ्रैक्शन जिन जोड़ी में लाइक फ्रैक्शन होगा उस जोड़ी, जो जोड़ी लाइक फ्रैक्शन में होगी बेटा उस जोड़ी पे आपको सर्कल करना है। तो एक चीज़ बताइए, लाइक फ्रैक्शन क्या होता है? हमने बताया था लाइक फ्रैक्शन वो होते हैं जिनको जिनके डिनोमिनेटर सेम होते हैं। तो इनमें से किसके किसके डिनोमिनेटर सेम है? बी एंड सी, क्योंकि बी है three upon seventeen comma four upon seventeen, इन दोनों के डिनोमिनेटर क्या है? Same. C one upon nine comma eight upon nine, इनके दोनों के डिनोमिनेटर क्या है? सेम। तो यही आपके लाइक फ्रैक्शन है। ये सेवन और फोर है, इधर नाइन एंड थर्टीन है, इन दोनों के डिनोमिनेटर अनलाइक है, तो ये आपके लाइक फ्रैक्शन नहीं है। B and C like fraction है। तो इसको हम कैसे करेंगे बेटा, चलिए देखते हैं। Circle each pair of like fraction given below. नीचे दिए गए प्रत्येक फ्रैक्शन लाइक, प्रत्येक जोड़ी के फ्रैक्शन को सर्कल करिएगा जो जोड़ी लाइक फ्रैक्शन में होगी। तो पहला है two upon seven comma two upon four, B है three upon seventeen comma four upon seventeen, C है one upon nine comma eight upon nine, D है four upon nine comma five upon thirteen. तो इनमें से किसके फ्रैक्शन, किन के डिनोमिनेटर सेम है? बी एंड सी। तो बी एंड सी के डिनोमिनेटर सेम है तो ये लाइक फ्रैक्शन है, तो ये लाइक फ्रैक्शन यही दोनों है, यही दो जोड़ी लाइक फ्रैक्शन में है, तो इस दो जोड़ी को आप सर्कल कर लीजिए, ठीक, यही आपको करना है। अब हम फोर देखते हैं। Four, circle each pair of unlike fraction given below. नीचे दिए गए जो फ्रैक्शन, जो जोड़ी फ्रैक्शन अनलाइक में है उसको सर्कल करिएगा। तो जिसके डिनोमिनेटर सेम रहते हैं वो लाइक होता है, जिसके डिनोमिनेटर अनसेम रहते हैं उनमें वो अनलाइक होता है। तो ये डिनोमिनेटर सेम है लाइक, अनलाइक नहीं है। ये भी, इनके भी डिनोमिनेटर सेम है तो ये भी अनलाइक नहीं है, बट इनके डिनोमिनेटर अनलाइक है, अनइक्वल है, तो ये लाइक फ्रैक्शन, अनलाइक फ्रैक्शन है। और इधर भी डिनोमिनेटर अनसेम है या अनलाइक है तो अनलाइक फ्रैक्शन। तो ए बी सी डी में इनमें इसके, इनमें से किनके किनके कौन से फ्रैक्शन ऐसे हैं जो अनलाइक फ्रैक्शन है, तो सी एंड डी, तो सी एंड डी पे आप सर्कल कर दीजिएगा पूरा, यही आपका अनलाइक फ्रैक्शन है। ओके, I mean जो जिसके डिनोमिनेटर सेम नहीं होते बेटा वही अनलाइक फ्रैक्शन होता है। तो अनलाइक फ्रैक्शन पे कह रहा है कि सर्कल करिए, तो अनलाइक फ्रैक्शन यही है हमारा, इसी अनलाइक फ्रैक्शन पे हमको सर्कल करना है। अब कह रहा है question number five, Question number 5, circle each one of the proper fraction given below. Circle each one of the proper fraction given below. नीचे दिए गए प्रत्येक प्रॉपर फ्रैक्शन को सर्कल करिए। प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है? प्रॉपर फ्रैक्शन बेटा वो होता है जिनके न्यूमिनेटर लेस होते हैं। आई I mean mean, अगर क्वेश्चन पूछा जाए what is the proper fraction, proper fraction क्या है, तो आप बताएंगे the fraction which the fraction which numerator is less than their denominator is called proper fraction. I mean the, the fraction which numerator is less than their denominator is called proper fraction. जैसे थ्री अपान फोर, तो इसका न्यूमिनेटर इसके डिनोमिनेटर से क्या है, लेस है, कम है। I mean three four से क्या है बेटा, कम है। थ्री कम है किससे, फोर से, अपने डिनोमिनेटर से थ्री कम है, तो ये है आपका proper fraction, proper fraction. Okay, अगर ऐसे है फोर अपान एट, तो ये भी क्या है, प्रॉपर फ्रैक्शन। ठीक, प्रॉपर फ्रैक्शन I mean जिसका न्यूमिनेटर लेस रहता है डिनोमिनेटर ज़्यादा रहता है तो प्रॉपर फ्रैक्शन होता है। तो हमें इसी पर सर्कल, और जिसका न्यूमिनेटर ग्रेटर रहता है उसके डिनोमिनेटर से तो वो इम्प्रॉपर, जैसे एट अपान फोर, तो एट अपान फोर इम्प्रॉपर है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। एट अपान फोर क्योंकि एट ज़्यादा है फोर कम, तो ये हो गया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। ध्यान से देखिएगा बेटा, अगर न्यूमिनेटर ज़्यादा है डिनोमिनेटर कम तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, अगर न्यूमिनेटर कम है और डिनोमिनेटर ज़्यादा है तो है प्रॉपर फ्रैक्शन। तो चलिए बेटा हम क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। Circle each one of the proper fraction given below. नीचे दिए गए प्रत्येक प्रॉपर फ्रैक्शन पर सर्कल करिए। तो four upon nine, five upon thirteen, three upon eight, eight upon nineteen and fifteen upon nine. तो आप देख रहे हैं बेटा सारे क्रम से दिए गए A B C D E, पांच फ्रैक्शन है, पांचों फ्रैक्शन दिए गए हैं, बट क्रम वाइज देखिए four upon nine, five upon thirteen, three upon eight, eight upon nine, इन चारों के फ्रैक्शन में जो न्यूमिनेटर है वह न्यूमिनेटर अपने डिनोमिनेटर से कम है, I mean less है। तो जिनके न्यूमिनेटर लेस होते हैं उनके अपने डिनोमिनेटर से, तो होता है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। और यहाँ देखिए ये फिफ्टीन अपान नाइन, ये ज़्यादा है तो ये इम्प्रॉपर है, इस वजह से इस पर सर्कल नहीं होगा। तो प्रॉपर फ्रैक्शन आपके क्या है, फोर अपान नाइन सर्कल करिए, five upon thirteen circle, three upon eight circle, eight upon nineteen circle. I mean चार फ्रैक्शन प्रॉपर फ्रैक्शन है, इन पर सर्कल करेंगे और इस पर सर्कल नहीं करेंगे क्योंकि ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। तो चलिए बेटा हम फाइव क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स बेटा अभी हम बाद में देखते हैं, क्योंकि इतना करिए तब फिर हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर टू में ए बी सी आपको बताया गया, डी एंड ई ये आपका असाइनमेंट है, एच डब्ल्यू के कॉपी में आपको कंप्लीट करने हैं। ध्यान से देखिएगा, सर्कल ईच इसको आप सी डब्ल्यू के ही कॉपी में पूरा कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री को सी डब्ल्यू के कॉपी में कंप्लीट करेंगे एंड क्वेश्चन नंबर फोर को भी सी डब्ल्यू के ही कॉपी में कंप्लीट करना है, एच डब्ल्यू के कॉपी में नहीं कंप्लीट करना है। Question number five, question number five को भी आप सी डब्ल्यू के ही कॉपी में कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव को भी सी डब्ल्यू के कॉपी में कंप्लीट करना है, एच डब्ल्यू के कॉपी में नहीं कंप्लीट करना है। अब सिक्स से हम आपको बताएंगे, वही पहला दूसरा क्वेश्चन आपका असाइनमेंट है। क्वेश्चन नंबर टू में सी एंड डी आपका असाइनमेंट है, बाकी आपको सी डब्ल्यू के कॉपी में कंप्लीट करना है। तो complete your work, that's all.